हेलो गाइस तो मैं हूं विशाल एंड वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल भीम mechanical में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी बिल्कुल अच्छे होंगे। बाकी मैं भी मस्त हूं और आप सभी का विशेष मेरे साथ है। तो दोस्तों आज के टॉपिक्स इस टॉपिक्स में होने वाला है कि जब से हमारे मार्केट में बी एस सिक्स बाइकों को लॉन्च किया गया है, तब से एक कन्फ्यूजन आता है कस्टमर के दिमाग में कि जब वो बाइक लेने जाते हैं और उनसे बोला जाता है जब डिलीवरी के समय एक मैकेनिक उनसे मतलब एडवाइस करता है कि कभी भी आप बाइक ले रहे हो तो उस समय बी एस सिक्स मॉडल में आप करीबन तीन से अढ़ाई लीटर पेट्रोल एनी टाइम उसमें रखना है। यह एडवाइस आपको दिया जाता है हर एक शोरूम में, हर एक जब भी कोई बाइक लेने जाएंगे आप बी एस सिक्स मॉडल की तो आपको ये ज़रूर बताया जाएगा। आपको पता है कि ये बताया क्यों जाता है आपको? मैं उसी टॉपिक में आज बात करने वाला हूँ। क्यों ऐसा आ गया कि पहले आप बीस का भी तेल लेते थे और आराम से घूम के आ जाते थे, बट अब क्या है आपको कि दो से अढ़ाई लीटर एनी टाइम आपको टैंक में बी एस सिक्स वाले मॉडल में जो बाइक होती है उसमें आपको रखनी पड़ेगी एनी हाउ, नहीं तो आपकी जो बाइक है ख़राब हो सकती है, ऐसा आपको सजेस्ट किया जाता है। तो इसी टॉपिक्स में आपको मैं वीडियो इस पूरा सीरीज़ में बताने वाला हूँ और थोड़ा डिटेल्स में बताने वाला हूँ क्यों ऐसा बोला जाता है आपको शोरूम की तरफ से। तो चलिए आगे बनाते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स पहले क्या था कि जब बी एस फोर मॉडल वाली बाइक थी, बी एस थ्री मॉडल वाली बाइक थी, तो उसमें कार्बोरेटर का सिस्टम था, कार्बोरेटर लग के आता था। बट अब क्या हो गया है कि हमारे जितने भी बी एस सिक्स वाले मॉडल है बाइक, उसमें कार्बोरेटर हटा दिया गया, थ्रॉटल बॉडी का उपयोग किया जाता है, उसमें थ्रॉटल बॉडी लग के आते हैं। और पहले क्या था कि रिजर्व का सिस्टम था कि आप रिजर्व कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, ऑन कर सकते हो, तेल को मतलब फ्यूल का आप अपने अनुसार से चला सकते हो। जब अगर रिजर्व लगता है तो आप रिजर्व में डाल के उसके बाद आराम से कुछ दूर चल सकते हो। बट अब क्या है कि अब का टैंक में जो गाड़ी आती है उसमें रिजर्व सिस्टम नहीं दिया होता है, ऑटोमेटिक ही उसमें रिजर्व सिस्टम खुद एडजस्ट किया रहता है। बाकी आप मतलब अपने चाह के भी कुछ रिजर्व विजर्व नहीं लगा सकते उस बाइक में। तो ऐसा कंडीशन अब आ गया है बी एस सिक्स वाले बाइकों में। तो पहले क्या था कि टैंक में लगा हुआ था सब कुछ, अब कुछ नहीं। तो दोस्तों ये आपके सामने आर एस टू हंड्रेड की टैंक लगी हुई है। बाय द वे आप ऊपर से देखते होंगे ऐसा नहीं नज़र आता होगा आर एस टू हंड्रेड का बाइक, ये कवर लगा हुआ रहता है ऊपर से और ये डायरेक्टली ऐसा है। इसमें क्या होता है, इसके नीचे जो होता है फ्यूल मोटर लगा हुआ होता है। देखिए यहाँ पे होल नज़र आ रहा होगा, इसके नीचे फ्यूल मोटर लगा हुआ होता है जो बी एस सिक्स सभी बाइकों में लगी होती है। इसमें देख रहे होंगे आप कहीं पर रिजर्व का कोई सिस्टम नहीं है, कहीं ऑन ऑफ करने का कोई सिस्टम नहीं है। और इसके अंदर क्या मोटर लगा हुआ तो मैं दिखाता हूँ आपको। यह है इसकी मोटर, फ्यूल मोटर। यही मोटर आप सप्लाई करती है डायरेक्ट टैंक से होते हुए इंजन में, तब जाके ही गाड़ी स्टार्ट होती है। और पहले क्या था, ऑन किए अपना स्विच, मतलब ऑन किए स्विच, उसके बाद डायरेक्टली वो फ्यूल गया कार्बोरेटर में और कार्बोरेटर स्टार्ट कर इंजन में गया और इंजन स्टार्ट होता था। बट अब ऐसा नहीं है। ये जो है मोटर, जब आप करंट सप्लाई करते हो, जब अपनी चाबी ऑन करते होंगे तो आपकी टंकी से ऐसा आवाज़ आता हो कि सन से ऐसा कुछ आवाज़ आता है। इसका मतलब जो मोटर है वो सप्लाई करता है डायरेक्टली थ्रोटल बॉडी में। थ्रोटल बॉडी में इंजेक्टर लगा हुआ रहता है, वो इंजेक्टर सप्लाई करता है इंजन को। और किस किस प्रकार से सप्लाई करता है, आप देखे होंगे कभी नाई की दुकान जाते होंगे तो एक मशीन होता है, जैसे कि जैसे आपका बाल मतलब भिंगाया जाता है, बुरादा टाइप में निकलता है पानी एकदम, उसी प्रकार से इंजेक्टर जो होता है इंजन में एकदम बुरादा टाइप में फ्यूल को इंजेक्ट करता है और उसके बाद जो करंट और ऑक्सीजन और फ्यूल मिलकर मिक्सचर होकर ब्लास्टिंग होता है और जाके इंजन स्टार्ट होती है। अब ये प्रक्रिया पूरी चलती है B S B S six की जितनी भी बाइक हैं सभी में। ये ऐसा नहीं है कि बजाज में हो गया, हीरो में हो गया, सारा जितना भी कंपनी है, जितना भी बी एस सिक्स बाइक है, सारा में मतलब सेम प्रोसेस किया जाता है, सेम अलग अलग मोटर्स लगाए जाते हैं, बट एक ही क्वालिटी के नहीं रहते, अलग अलग मोटर्स रहते हैं, लेकिन सेम प्रोसेस रहता है। इसी प्रकार से कुछ किया जाता है। और इसलिए कंपनी आपको बोलती है कि कि आपको टैंक में अढ़ाई लीटर तीन लीटर तेल एनी टाइम रखना है। बट यही रीज़न है, क्योंकि जो मोटर उसके अंदर लगा हुआ रहता है, अगर उसमें फ्यूल नहीं रहा तो क्या होगा, जब आप ऑन करोगे तो फ्यूल मोटर जो है सही से चल नहीं पाएगा, मतलब उसमें स्मूथनेस नहीं रहेगा, वो सूखा सूखा चलेगा तो क्या होगा कि वो जल जाएगा। उसके बाद क्या है कि आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। मतलब सिंपली एक एग्जांपल मैं देता हूँ, अगर कोई मतलब कि जो मशीन होता है, जैसे पानी वाला मशीन हो गया, पानी वाला मशीन को आप अगर ऐसे ही स्टार्ट कर दोगे बिना मतलब कहीं पानी नहीं रहेगा उसमें, आप पानी डाल के ही स्टार्ट कर दोगे ऐसे ही, तो क्या होगा, वो चलते रहेगा चलते रहेगा और लास्ट में जल जाएगा। उसी प्रकार से अगर टैंक में अगर फ्यूल नहीं रहा और आप इसको स्टार्ट कर रहे हो, बार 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 स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हो, तो क्या होगा, इसका जो फ्यूल मोटर है वो जल जाएगा और फिर लास्ट में आपकी गाड़ी बेकार हो जाएगी, बंद हो जाएगी। फिर आपको फ्यूल मोटर लगाना होगा। और देखा जाए तो सारी कंपनी की फ्यूल मोटर जो होती है बहुत कॉस्टली आती है। Bajaj R S two hundred की कम से कम पाँच से छः हज़ार के समथिंग में आती है, मुझे जहाँ तक पता है। बाकी हर एक कंपनी के हर एक बाइक में अलग अलग फ्यूल मोटर लगता है, तो अलग अलग जितनी भी है सारा अलग अलग प्राइस का आता है। तो इसीलिए आपको कंपनी जब बाइक देती होगी, जब आप बाइक डिलीवर करने के लिए आप लेने जाते होंगे बाइक, तो आपको बताता होगा कि आप भैया एनी टाइम आप अढ़ाई से तीन लीटर अपना बाइक में फ्यूल इंजेक्ट करके ज़रूर रखें, नहीं इससे क्या होगा, आपका माइलेज सही देगा। और सही बात है, अगर माइलेज सही चाहिए आपको बी एस सिक्स बाइकों में तो आपको करीबन ढाई से तीन लीटर आपको पेट्रोल एनी टाइम रखना पड़ेगा, तभी जाके एवरेज आपका सही निकल पाएगा बाइक से और सारा कुछ सही रहेगा। तो थोड़ा सा भी वीडियो हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा आपको दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे इसी प्रकार से। और भाई आपका इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियो और मशीन से जुड़े, हम बाइक से जुड़े सारा वीडियो इसी में डालता है। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, कमेंट करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तो जय हिंद, वंदे मातरम।